मस्तक ऊंचा हुआ मही का, धन्य हिमालय का उत्कर्ष, हरि का क्रीड़ा क्षेत्र हमारा, भूमि भाग्य सा भारतवर्ष। नेता सिंह, गणतंत्र दिवस की अनेकों अनेकों शुभकामनाएं।
नमस्कार, मैं हूं गौरव सावंत। 72वां गणतंत्र दिवस और आज के दिन पूरा विश्व देखेगा भारत की सैन्य शक्ति, सामरिक क्षमता और सांस्कृतिक विरासत। राजपथ पर होगी एक भव्य परेड और इस भव्य परेड में दुनिया देखेगी किस तरह से विषम परिस्थितियों में भी भारत ना झुका ना डरा, दुनिया को सहारा दिया।
तो अब से ठीक 1 घंटे बाद राजपथ की रौनक हम आपको दिखाएंगे, क्योंकि 9 बजे से वहां पर पूरी गहमा गहमी शुरू हो जाती है। जो अलग अलग विशिष्ट अतिथि होते हैं वो पहुंचना शुरू हो जाते हैं और उसके पीछे जो वार्म अप किया जा रहा है परेड का, वो तो गौरव शुरू हो चुका है आज सवेरे सवेरे।
जबरदस्त वार्म अप होता है उस परेड का। और हेडक्वार्टर्स दिल्ली एरिया के पूर्व deputy GOC major general Rajesh Sahay हमारे साथ है। पिछले वर्षों की परेड में आपने उनको राजपथ पर देखा था, झांकी जब निकलती थी उससे पहले डिप्टी कमांडर आप होते थे। हमारे साथ एडमिरल शेखर सिन्हा हैं, एयर मार्शल निर्दोष त्यागी हैं। सेना, नौसेना, वायुसेना तीनों के बारे में, सामरिक शक्ति, सैन्य क्षमता सबके बारे में बताएंगे, लेकिन वार्म अप का समय है, समय जनरल सहाय।
बिल्कुल गौरव, इस टाइम तो सारा सब लोग जो हैं उनका जोश बिल्कुल हाई होता है। सब वेट कर रहे थे कि कब ब्यूगल स्टार्ट हो और कब बोलें कि चलो let's go for the parade. और वैसे तो सवेरे 4 बजे से स्टार्ट हो जाता है जब तक फॉर्मिंग होता है और फिर चाय वाय होती है जवानों की। और अब जो है वो थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे वार्म अप होना अपनी अपनी जगह पे, because ठंड बहुत है, 9 डिग्रीज के आसपास मेरे ख्याल से टेम्परेचर है।
मुझे लगता है ज्यादातर लोग तो अपनी रजाई में घुसकर ही देख रहे होंगे टीवी। <laughs> लेकिन
तो इस टाइम पे जो है फिर वो सारे लड़के जो हैं अपना उसी वहाँ पर कदम ताल थोड़ा छलांग मारते हैं, अपने आप को वार्म अप करते हैं ताकि जय जयकारा, हाँ, हर कंटीजेंट का अलग और भारत माता की जय, मतलब वो माहौल देखने वाला होता है, रोंगटे खड़े हो जाते हैं एक्चुअली।
और जो जयघोष होता है हर कंटिंजेंट का अलग।
पर एमरसन त्यागी, इस समय क्योंकि Rafael आज पहली बार आने वाला है, मुझे लगता है बहुत सारे लोग हैं जो देखने के लिए आएंगे कि Rafael कैसे उड़ान भरता है। और हम अपने दर्शकों को यह भी बता दें कि एक बार नहीं, दो दो बार आप आसमान में इस बार Rafael को देखने वाले हैं। तो जो पायलट्स होंगे वो इस समय क्या कर रहे होंगे?
इस समय अपनी अपनी उड़ान की तैयारियां कर रहे होंगे। जो अलग अलग जगह से जहाज़ उड़ान भरते हैं और फिर एकत्रित होके एक जगह है और वहाँ से फिर क्या कहते हैं जो फाइनल रन इन करते हैं, तो वो सारी तैयारी जो होती है वो इस समय चल रही है।
और जबरदस्त तैयारी होती है। जो गणतंत्र दिवस की परेड हो रही होती है उससे पहले हर कंटिंजेंट, हालांकि इस बार कंटिंजेंट का भी कोरोना की वजह से साइज छोटा है, आमतौर पर 12 बाय 12 144 सिपाही एक कंटिंजेंट में होते हैं, इस बार 12 बाय 9 96 सिपाहियों का कंटिंजेंट है। लेकिन एडमिरल शेखर सिन्हा, नौसेना की शक्ति न केवल जल पर बल्कि जल की सतह के नीचे और आकाश में, हर आयाम में समुद्र जितना भारत शक्तिशाली होगा उतना राष्ट्र शक्तिशाली होगा।
नहीं गौरव, आपने बिल्कुल ठीक कहा। कल राष्ट्रपति ने जो देश को संदेश दिया है उसमें उन्होंने स्पेसिफिक मेंशन किया है कि हमारी सेनाओं का मनोबल वहाँ बढ़ाने के लिए अपने बॉर्डर पे और दूसरे रास्तों को दुश्मन को रोक देने के लिए वायुसेना और नौसेना जो है वो बिल्कुल अच्छी तरह से डिप्लॉयड थी और उन्होंने उससे हमें उससे काफ़ी फ़ायदा मिला है।
इस बार पहली बार परेड में क्या क्या होने वाला है वो भी हम आपको समझा देते हैं। देखिए, Rafael तो आपको पहली बार नजर ही आएगा क्योंकि पिछली बार हमने अपाचे और चिनूक्स को आसमान में देखा था, लेकिन Rafael की रफ्तार कैसी होती है आज आप कुछ देर में देखेंगे। इसके बाद बांग्लादेश की ट्राई कंटिंजेंट पहली बार यहां पर आ रही है। 1971 के बाद 50 साल पूरे हुए हैं और बांग्लादेश की कंटिंजेंट जब राजपथ पर मार्च करेगी तो मुझे लगता है कि हमारा एक पड़ोसी देश तो बहुत ध्यान से देखेगा कि क्या चल रहा है, क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। गौरव,
देखिए, 50 वर्ष पूर्व 1971 में भारत ने पाकिस्तान को दो फाड़ किया था और 1971 में जन्म हुआ था बांग्लादेश का। तो आज वही डकोटा विमान भी राजपथ पर होगा जिस डकोटा ने 1947 में कश्मीर बचाने में अहम भूमिका निभाई थी श्वेता, और उसी डकोटा ने 71 में भी अहम भूमिका निभाई थी। आज वो विमान भी होगा, बांग्लादेश भी देख रहा होगा, भारत भी, और वो देश भी जिसके दो टुकड़े हुए थे।
वाकई, और पहली बार है जब किसी विंटेज विमान को इस तरीके से उड़ान भरने का मौका मिला है राजपथ पर, और इससे बेहतर कुछ हो नहीं सकता था। संदेश जब आप देते हैं तो जरूरी नहीं आप चीख चीख कर दें, कई बार बहुत ही हल्के अंदाज में, सरल अंदाज में जो कह दिया जाता है वो दुनिया सुन लेती है। तो विदेशी मेहमान कोई नहीं होगा, कोरोना की वजह से अंतिम समय पर ऐसा हुआ कि पहली बार किसी विदेशी मेहमान को कहना पड़ा कि हम नहीं आ सकते हैं, लेकिन एक विदेशी कंटिंजेंट यहां पर रहेगी और कितने सारे देश उसे देखेंगे ये भी आप समझिए। अब लद्दाख पहली बार ऐसा होगा कि एक यूनियन टेरिटरी बनने के बाद, क्योंकि जम्मू कश्मीर के साथ कई बार जब भी यहां पर झांकी निकली, भले ही लद्दाख के किसी हिस्से को वहां पर दिखाया गया हो, लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ कि लद्दाख लिखकर और झांकी सबसे आगे आगे जब राज्यों की निकल रही हो तो लद्दाख की झांकी वहां पर नजर आए। इसके साथ ही जो डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी है वो वैक्सीन को लेकर यहां पर अपना उद्घोष करेगी।
देखिए, किसी भी विषम परिस्थिति में भारत किस तरह से अच्छा कर रहा है वो आज राजपथ पर होगा। हालांकि हम आपको यह भी बता दें कि आमतौर पर 26 जनवरी की परेड 14 किलोमीटर की होती है, इस बार महज 5 किलोमीटर की होगी। शुरू होगी विजय चौक से, समाप्त होगी इंडिया गेट, सी हेक्सागन पर विजय चौक से नेशनल स्टेडियम तक होगी इस वर्ष परेड। झांकियां हालांकि लाल किले तक जाएंगी, वो पूरा रास्ता तय करेंगी और ये कोरोना की वजह से किया गया है। एक बात मैं आपको और बता दूं जो बहुत ही दिलचस्प होगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी श्वेता कई बार ये कह चुके हैं कि कठिन परिस्थिति में भी भारत ने न केवल खुद को संभाला बल्कि दुनिया को भी सहारा दिया और वो कोविड वैक्सीन भी आज राजपथ पर उसकी झांकी होगी।
और इसीलिए झांकियां थोड़ी कम है, 32 झांकियां इस बार हैं, लेकिन हर एक के कुछ न कुछ मायने हैं। हर एक झांकी जब आपके सामने आएगी तो आपको लगेगा कि हाँ, इस दौर में इस झांकी का अपना महत्व है। पीपीई किट में तैनात होकर दर्शकों की जांच होगी। इस बार सिर्फ 25,000 दर्शकों को एंट्री है, वरना तो फुल ड्रेस रिहर्सल से लेकर 26 जनवरी तक इतने लोग बड़ी बड़ी संख्या में आकर देख लेते थे इस परेड को।
delhi police के मुताबिक आमतौर से 1.5 लाख लोग हर वर्ष 26 जनवरी की परेड देखते हैं, 1.5 लाख। लेकिन इस वक्त आज केवल 15,000 से 25,000 के बीच होंगे। जो पहली 26 जनवरी की परेड निकली थी इरविन स्टेडियम में थी, नेशनल स्टेडियम जिसे आज कहते हैं, उसमें 15,000 लोग शामिल हुए थे जब पहली 26 जनवरी की परेड थी, 26 जनवरी 1950।
और अब देखिए, अब ये 2021 की बात हम कर रहे हैं और जो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट है उसके बाद मुमकिन है कि राजपथ की ये तस्वीर भी बदल जाएगी और इसीलिए गणतंत्र दिवस के परेड का स्वरूप भी बदलेगा। और इसीलिए पल पल को जी लीजिए, यही इतिहास है जो वर्तमान में हम आपको दिखा रहे हैं। तो अगर आप गणतंत्र दिवस परेड के लिए राजपथ पर नहीं भी जा पाए हैं तो इतना समझ लीजिए कि यहां पर आपको गणतंत्र दिवस की पूरी गर्मी देखने के लिए मिलेगी। तापमान बहुत कम है आपको बता दें, और इसीलिए हम बाहर बैठकर कर रहे हैं ताकि वहां जिसको जो एहसास हो रहा हो, क्योंकि बच्चे भी, हालांकि बहुत सारे स्कूलों का इस बार नहीं है परफॉर्मेंस, लेकिन जो बच्चे भी वहां पर हैं वो भी उस गर्मी को, इस ठंड में किस तरीके से लड़कर जूझ कर आपके सामने हिंदुस्तान की झांकी पेश कर रहे हैं, आप समझते हैं। लेकिन अब गौरव, मुझे लगता है कि मैं चर्चा को उस तरफ ले जाना चाहती हूं जो आज महावीर चक्र से भी जुड़ जाता है। आज गलवान की बात जरूरी है क्योंकि अभी तक जनरल साहब वो स्टैंड ऑफ खत्म नहीं हुआ है और आज सिर्फ एक संदेश नहीं है बल्कि अगर समूचा देश एक आवाज में बोलता है तो आज आवाज LAC तक जाएगी।
आपने बिल्कुल सही कहा। गलवान एक्चुअली अगर आप देखेंगे एक टर्निंग पॉइंट है in history of Indo China relationship. और मेरे ख्याल से ये 20 बहादुर जवान, उन्होंने एक संदेश दिया है, ना केवल इंडिया को दिया है, अपने देश को दिया है, बाकी देश और जो देश जिसकी नज़रें हमारे ऊपर हैं उन सबको एक संदेश दिया है कि जब हम चाहें हम खड़े होके मुंह तोड़ सकते हैं। तो ये 20 जवान जो गलवान के हैं, जिसमें से आज कर्नल बाबू को महावीर चक्र मिला है, और बड़ा एक हर्ष की बात है कि उनकी जो सैक्रिफाइस थी वो रिकग्नाइज की गई है। बाकी जवानों को भी वीर चक्र मिले हैं। और ये जो है इतिहास बताएगा कि वो जून का दिन आगे चल के कैसे तो पूरा का पूरा इंडिया और पूरा जियोपॉलिटिक्स कैसा बदली हुआ है।
बहुत बड़ी बात आपने की कि वो 20 रणबांकुरे जिन्होंने अपने प्राणों का सर्वोच्च बलिदान दिया, उनके सर्वोच्च बलिदान से न केवल भारत का बल्कि विश्व का इतिहास बदलेगा। साथ ही साथ कर्नल संतोष बाबू को महावीर चक्र और जवानों को वीर चक्र, सेना मेडल, मेंशन इन डिस्पैचेस, वो सभी 20 रणबांकुरे जिन्होंने चीनियों को, हमारे प्रतिद्वंदियों को मुंहतोड़ जवाब दिया था। एयर मार्शल त्यागी, साथ ही साथ विश्व ने देखी भारत की सामरिक शक्ति एक साथ, हमारे लड़ाकू विमान, हमारी पनडुब्बियां, हमारे जहाज सब एक साथ आए थे और चीन भी कांप गया था।
जी हाँ, ये इस समय जो हमारी सैन्य शक्ति है और जिसमें आपने बोला जो नए एडिशंस हुए हैं जैसे कि रफाल और पिछले कुछ दिनों जैसे अपाचे और चिनोक, उनकी वजह से अब हमारी सैन्य क्षमता पहाड़ों में युद्ध करने की काफ़ी बढ़ चुकी है। पहले पिछली बार जब ये हुआ था चीन के साथ मुकाबला, उस समय भारत उतना तैयार नहीं था, पर अब चाहे वहाँ पे स्ट्राइक्स करनी हो, चाहे वहाँ रसद पहुँचानी हो, चाहे वहाँ लोगों को पहुँचाना हो या उनको बाद में सपोर्ट करना हो, उन सब चीज़ों में चाहे ग्राउंड से हो और चाहे एयर से, दोनों में ही बहुत भारत मजबूत हो चुका है। और इस बार अगर मुकाबला होगा तो उसका मुंहतोड़ जवाब दिया जाएगा।
और इसीलिए मुकाबला करना नहीं चाहता है चीन, उसे मालूम है। अब देखिए उसमें क्या होता है कि एयरफोर्स जो है वो प्रत्यक्ष, वहां पर आप आसमान में, लद्दाख के आसमानों में आप किसी भी तरीके से उस ताकत को छुपा नहीं सकते थे। लेकिन एक ताकत जो पीछे छुपी छुपी काम कर रही थी और जिससे चीन को भी मालूम है कि क्या थ्रेट था, वो है नेवी हमारी। और चीन को मालूम था कि जिस तरह से वो विस्तार करना चाह रहा है जिन समुद्रों में, वहां पर हिंदुस्तान की जो नौसेना है वो खड़ी है।
नहीं श्वेता, आपने बिल्कुल ठीक कहा। नेवी को ऐसे भी थोड़ा साइलेंट सर्विस ही कहा जाता है because they operate out of sight. उन लोगों ने, जैसा कि जनरल सहाय ने भी बताया था, जियोपॉलिटिक्स चेंज हो गया है, तो भारतवर्ष की नौसेना ने ये दिखा दिया कि अगर आप अपना वो जो विस्तारवाद का जो आप लेकर झंडा चल रहे हैं और उसको अगर आप समंदर में भी लेके आइएगा तो आपके लिए बहुत ही महंगा पड़ सकता है। महंगा सिर्फ इसलिए नहीं, लेकिन आपकी जो जितनी ईंधन है, आपका जितना ऑयल रिसोर्सेज है हमारे प्रतिद्वंदियों का, वो उसी रास्ते से जाता है 60 से 70%। तो उसको हम रोकने में सफल होंगे अगर समय ऐसा आया और ऐसी अगर ज़रूरत हुई तो भारत सरकार ने यह दिखा दिया है कि हमारी नौसेना जो है वो दिखाई नहीं पड़ेगी, लेकिन आपको खतरा बहुत ज़्यादा है।
अब हम अपने दर्शकों को गौरव दो बहुत ही खूबसूरत वीडियोस दिखाते हैं जो हम सामने तो दिखा रहे हैं लेकिन उसकी आवाज के साथ हम सुनाते हैं। एक तरफ आप बीएसएफ के थंडरिंग 33 यानी 33वीं वाहिनी का एक वीडियो देख सकते हैं जिसमें वो गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं दे रहे हैं। दूसरी तरफ आप जम्मू कश्मीर में जो हमारी फौज तैनात है उनकी तरफ से गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं देख सकते हैं।
तो बड़ी बात इसमें यह है कि देखिए, एक तरफ तो फौज है, लेकिन उसके वर्दी के पीछे जो दिल है उसमें कलाकार है, क्योंकि ये खुद बीएसएफ और खुद आर्मी की तरफ से बनाए हुए वीडियोस हैं और उनकी देशभक्ति, उसे समर्थन तभी मिलेगा जब आप पूरे जोश, पूरे उत्साह के साथ उनका समर्थन करेंगे। गौरव।
बिल्कुल कहेंगे भारत माता की जय, उसी जोश, उसी जुनून और उसी जज्बे के साथ, क्योंकि पूरा देश आज एकजुट है इस 72वें गणतंत्र दिवस को न केवल देखने के लिए बल्कि एक सीख लेने के लिए। जिए तो सदा इसी के लिए, यही अभिमान रहे, ये हर्ष न्यौछावर कर दे हम सर्वस्व हमारा प्यारा भारतवर्ष।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए aaj tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।